पदमिश 247 के माधियम से हम जिले भर की पलपल की ताजातरीन खबरों का प्रसारण करते हैं और दूसरे दिन यूट्यूब के माधियम से भी आपको खबरे दिखाई जाती है लेकिन यूट्यूब में प्रती दिन की पूरी खबरे नहीं होती बलकि चुनिंदा खबरे ही दि नमस्कार पतमिश 24-7 में आपका स्वागत है मैं हूँ अरशना मिश्रा आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले एक नजर आज की हैडलाइन्स पर मास्क नहीं पहलने पर हज़ारों का जुर्माना वसूल करने वाली नगरपाली का कोरोना पर स्वैम है कितनी जिम्मेदार देखिए कैसे चल रहा है कार्याला में काम जिले की बॉर्डर पर पकड़े गए दोसो पच्छीज स्थान से लदे एक फ्रॉक जल्द शुरू हो सकती है व्यापारियों पर कारवाही आखिर क्या है नगरपाली का की मजबूरी शास्की भवनों से टेक्स वसूलने पर क्यों दिखाई जा रही महरबानी ओनलाइन के भरोसी होगी महा विध्याला की पढ़ाई एड्मिशन लेट हुए तो क्या समय पर हो सकती है परिक्षा और अब खबरें विस्तार से कोरोना संकर्मन काल में नगरपाली का परिशद बाराखाट में एक कहावत बड़ी तेजी से चरीतार्थ हो रही है जब सईया भई कोत्वाल तो डर किस बात का जिहां तस्वीर जूट नहीं बोलती जब पदमेश न्यूस का कैमरा ओन हुआ तो सारी की सारी बात उस पर रिकॉर्ड हो गई जिसे देखकर आप भी कहेंगे कि नगरपाली का का यह दोहरा रवया क्यों अपना रहा है सरक्षलते लोगों पर मास्क नहीं पहनने पर कारवाही कर रहा है और खुद ही बगैर मास्क के लापरवाही बरत रहा है कर रहा है मास्क कुले का रामजन को जागरोख करने की जिम्मेदारी नगरपाली का प्रशासन को सौपी गई है और नगरपाली का के करमचारी ताबल तोड तरीके से जिले के विभिन्न चौक चौराहों में खड़े होकर मास्क नहीं लगाने पर चालानी कारवाही कर राशी वसूल रहे है लेकिन नगरपाली का की विभिन्न विभागों में काम करने वाले करमचारी की बात करें तो उन्हें नगरपाली का की ओर से अभायदान दे दिया गया है लेकिन इनके चालान कौन काटे ये तो आम जनता को ही तै करना पड़ेगा पदमेश न्यूस की टीम ने जब नगरपाली का के सभी विभागों का जायसा लिया तो अधिकांश करमचारीों के द्वारा मास्क ही नहीं लगाया गया था कुछ करमचारियों ने मास्क को गले में टांग रखा था आपचारिक तब पूरी करते हुए वे नजार आ रहे थे और कुछ करमचारी मेडिया को देखते ही अपने मास्क को ढूलने में लग गए मास्क मास्क प्रॉफ्ट कर दो बाता हुए वे तो आपचारिक तब को अलग से एक धाया गला गया श। घ्राइना धुझक। और इवार प्रॉफ्ट को एक तो प्रॉप्ट कर दोग। को प्रॉब को गई तूप कर दोग को एक हुआ थे यूटियों कर दोदक कर दो चले दिखाते हैं नगरपालिका के जिम्मेदार, क्या कहते हैं? जैसे कि आप अभी रिसेप्शन पर बैठे हो, मास्क तो लगा है, लेकिन मास्क को हटा दियो, तो ऐसे मास्क लगाने का मतलब क्या है? क्या मतलब क्या है फिर ऐसे मैं? जिदो नहीं लगा है और लगा है के बराबर ही हो गया है? तो मास्क कितना जरूरी समझते हैं आप तो फिर आप मास्क प्रॉपर क्यों नहीं लगा यूँकि कि आपके पास तो 50 लोग आएंगे आप से जानकारी पूशते हूंगे कोई विबाब पूशते हूंगे किया मां तेयां? नगर से कारोई कर रहे हैं। जो कारवाई कर रही है, मास्क जो नहीं लगारहे, यहां के करमचारी मास्क कर नहीं लगा रहे हैं। गहां तक रृषी तर Was the the best मुझाम कर चात है। क्डेदी कारेरे से थुड़ा सा फकी giving marriage अब यहाँ तुरत चलान काट जाते हैं, टुरत तुरत तुरत हो अंकों को अगब तुरत हैं जाता है अब्या, हमने मास्क के लेट क्या काता है? मास्क क्यो नहीं लगा जो इंहाँ चार अदर को प्लाइए तुझा नियुक्त है। क्या नामा आपका? इनकी. या जयते कि अभी नगरपलिका काफी ऐसे कमचारी को मास्क लगाने हैं। कहां तक उचित मांते हैं। मस्काशी कामचाल लगाना छीँ है। ने हम कोई मास्क लगाना श्राइखते हैं। वही मीडिया को देखते ही कुछ करमचारीों के द्वारा बहाना बनाते हुए अपने कम्यों को छुपाने का प्रयास किया गया इन हालातों को देखते हुए यह आसानी से अंदाजा लगाए जा सकता है कि नगरपाली का में दोहरी निती अपनाई जाती है जहां एक और दिया तले अंधेरा की कहावात चरितार्थ हो रही है तो वहीं दूसरी और जिम्मेदार भी चुपी साधे हुए बैठे है जब इस मामले में मुखी नगरपाली काधिकारी सतीश मरसैनिया से चर्चा की गई तो उन्होंना भी जागरुकता का हावाला देते हुए अपना पल्ला जाड़ लिया जब लोगों से बाते भी किये कि आप लोग ने मास्क नहीं लगाया है आखिर क्या कारण है और दूसरी चीज हम जनता को अवेर्नेस करने के लिए चालान काट रहे है तो फिर उसका क्या प्रभाव पड़ेगा अगर जिस विभाग के दोरा चालान काट जा रहा है वही विभाग ही नहीं हमों को पालान नहीं कर रहा है तो अगर आपको फिर भी ऐसा लगा है कि नहीं लगा है तो मैं हमों को मोटिवेट करूँगा कि अवेशा मोग मास्क आई भी तीन दिशंबर को प्राप्त रिपोर्ट में बालाघार जी लेके 20 मरीजों के सेंपल कोरोना पाजिटी पाए गये हैं और शासन के प्रोटोकाल के अनुसार 21 मरीजों के ठीक हो जाने पर उन्हें 3 दिशंबर को डिश्चारज कर दिया गया है इस प्रकार बालाघार जीले में अब तक कुल 2683 मरीज कोरोना पाजिटी पाए जा चुके है इन्हें से 2485 मरीज शासन के प्रोटोकाल के अनुसार ठीक हो कर अपने घर जा चुके है 162 मरीजों का उपचार किया जा रहा है 25 मरीजों को उपचार के लिए मेडिकल कॉल ने छिंद बाड़ा रेफर किया गया है और 11 मरीजों के मृत्ति हो चुकी है अने जिलो एवाम राज्यों में बालाखाट जिले के 349 व्यक्ति कोरोना संक्रमित पाए गया है मुख्य चिकिस्सा एवाम सौस अधिकारी डॉक्टर मोनच पांडे से प्राप्तो जानकारी कनुसार तीन दिसंबर को बालाखाट जिले के 20 मरीजों के सेंपल कोरोना पाज़िटी पाए गया है इन मरीजों में लालबर्रा तेसिल के ग्राम पांधरवानी का 28 वर्षी यूवक्त 27 वर्षी महिला 34 वर्षी महिला वर 8 वर्षी बाली का नगरी छेत्र बालाखाट वाड नमबर 6 देवी चोक की 27 वर्षी महिला पुलिस लाइन का 9 वर्षी बालक 6 वर्षी बाली का वाड नमबर 32 की 27 वर्षी यूती, 34 वर्षी महिला, 44 वर्षी महिला, 14 वर्षी बालक, 10 वर्षी बालक, 13 वर्षी बालक, 12 वर्षी बालक, 9 गाउ की 38 वर्षी महिला, 22 वर्षी यूवक तथा ग्राम चरेगाउ की 22 वर्षी यूती, 13 वर्षी यूती, 15 वर्षी यूती शामिले निर्मान कारी की फाइल ओनलाइन मेंशन करने की नाम पर नगरपाली का द्वारा पैसों की मांग किये जाने का एक ताजा मामला सामने आया है जिसमें भाशपा, युवा मोर्चा, जिला मंत्री, कपिल में श्रामने, नगरपाली का के मस्टर रोल करमचारी शेखर राय पर प्रती फाइल मांगने का आरोप लगाते हुए मास्टर रोल करमचारी को पद से प्रतक किये जाने और उन पर दंडात्मक कारवाही किये जाने की मांग की है वही मांग पूरी ना होने पर मुख्य नगरपाली का अधिकारी और कलेक्टरेट का घेराव कर प्रदर्शन किये जाने की चेतावनी दी है रोल नाली का मैं काम करते हैं वर्स 2017 में मेरे द्वारा वाड़ करमां 13 सुनिल मेशराम के सामने एक रोल का मेरे द्वारा काम किया गया था और जो आज वरतमान 2021 लगने को आने को हुआ है तो जो जो सम्बंदित इंजिनियर थे या जो सम्बंदित यहां के तरमचारी है पूरे मामले के संदर्प में दूर्भाश पर की गई चर्चा के दौरान नगरपाली का कर्मचारी शेखर रायने उनके उपर लगे सभी आरोपों को जूठा वा बेबुनियाद बताया है चर्चा के दौरान उनने बताया कि जिस ठेकेदार ने उन पर पैसे मांगने का आरोप लगाया है उस ठेकेदार से उनकी पिछले चार महिने से मुलाकात नहीं हुई है जिले के रामपाली थाना अंतरकत ग्राम जाली वारा समेप चंदन नदी के तट पर इस्थित शम्शान खाट में मिली अधजली लाश आखिर किसकी है पंदर दिन बाद भी ये पता नहीं लग पाया है अब या भी इस पस्ट नहीं हो पाया है कि यह लाश महिला की है या फिर पुरुष की जिसकी हत्या की गई है या उसकी स्वाभाविक मौत हुई लेकिन जिससे सिती में लाश को आपके हवाले किया गया है उससे ये संभावना प्रबल हो जाती है कि ये हत्या का ही मामला है पुलिस अधिक्षक अभिशेक तिवारी ने इस मामले को गंभीरता से लेते हुए जाच के लिए पुलिस टीम का गठन किया है और यह टीम सभी बिंदूओं को लेकर जाच परताल कर रही है बता दे की 18 और 19 नवंबर की दर्म्यानी रात ग्राम पंचायत जाली वाड़ा के शमशान खाट में किसी लाश को जला दिया गया 19 नवंबर की सुभर शमशान में अधजली लाश देखे जाने से इस छेत्र में संसनी फैल गई सूचना मिलते ही रामपाईली पुलिस की अलावा जिला मुख्याराय से पुलिस अधिकारियों ने मौके पर पहुँच कर जाच परताल शुरू की फॉरंसिक एक्सपर्ट डॉग स्कॉयट से तस्थीक करवाई गई लेकिन कोई सबूत हासल नहीं हुआ आसपास के टोले और गाव में पता किया लेकिन 18 नवंबर को दिन और रात में किसी भी व्यक्ति की मिलतियों नहीं हुई आखर इस शमशान में लाश किसने जलाई और कहां से लाई गई अभी तक इस पस्ट नहीं हो पाया है यदि किसी गाव में कोरोना पॉस्टिव व्यक्ति की मौत होती और उसकी लाश जाली वाड़ा के शमशान घाट में लाकर जलाई जाती तो भी कुछ दिन बाद ये बात उजाकर हो जाती थी कि अमक आदमी की मौत कोरोना से हुई है और उसकी लाश को बाहर गाव के शमशान घाट में जलाया गया है लेकिन यह बात भी सामने नहीं आई है जिससे यह कयास लगारा जा रहा है कि अधजली लाश से जुड़ा हुआ यह पूरा मामला एक परिवार से ही संबधित है समामले को गंभीरता से लेते हुए समामले की जाच यह तू पुलिस टीम का गठन किया है जिले के रमपाली थाना के अंतरगर डोंगर माली से साकडी रोड नाले में मोटर साइकल को ठोस मार कर अनिनित्यत हो गई इस सड़क दुरगटना में साइकल सवार गंभी रुप से घायल हो गया जिसकी जिलासपताल में उप्षार के दौरान मौत हो गई तीन दिसंबर की रातरी आठ बजे होई इस दुरगटना में मोटर साइकल सवार सिद्धान दुई के उननिस वश पांचे टोला ग्राम साक्री निवासी भी कम भी रुप से घायल हो गया जिससे जिलासपताल से मेडिकल कॉलेज रेफर कर दिया गया मरतक कौमल कुमार पीता जानवा डहा के पच्पन वश ग्राम साक्री डोंगर माली का निवासी है प्राप्ट जानकरी के नुसार तीन देशमर की रातरी आठ बजे कमल कुमार शाइकल से डोंगर माली से अपने घर साक्री जा रहा था तता सिद्धात उई के अपने गाउं से किसुर पांचे के साथ मोटर साइकल में डोंगर माली से पांचे टोला साकड़ी अपने घर जा रहे थे तबी नाले के पास मोटर साइकल साइकल सवार कमल कुमार को ठोस मरकर अरियंतरित हो गई मोटर साइकल की जवर्दस ठोकर से जहां साइकल सवार कमल कुमार कंभी रुप से घायल हो गया वहीं सिद्धान्त उई के भी घायल हो गया इस दुरगटना में कि सुर पांचे को मामूली चोटी आई कहां की घटना दिये जिले के हट्टा थाना चेतर के अंतरगत आने वाले ग्राम सिंगोडी नेहरपुल के पास डंपर मोटर साइकल को ठोस मार कर फरार हो गया इस दुरगटना में डंपर की ठोकर से मोटर साइकल साबार राजकुमार जीमन लालती उडे 43 वश ग्राम खोड़ सिवनी थाना हट्टा निवासी घायल हो गया है जिससे जिला अस्पताल में भरती किया गया प्राक्ट जानकरी के नुसार 4 दिसंबर को सुब़ 5 बजे राजकुमार मोटर साइकल से ग्राम सिंगोडी धान खरीदने गया था सुबच्छे भजे राजकुमार मोटरसाइकल से सिंगोडी से हट्टा जा रहा था तबी सिंगोडी नहरपुल के पास सामने से आरा डम पर मोटरसाइकल को ठोस मार कर फरार हो गया रामपाली थाना अंतरगत तीस वर्शिय महिला के साथ छेड़ चाल करने के आरोपी मेघराज सहारी को गिरिफतार कर रामपाली पुलिस ने शुकरवार की सुभ उसके घर से ही उसे गिरिफतार कर नियायलाय की समक्ष पेश किया गया जहांसे नियायलाय ने उसे जेल भेज पुलिस से मिली जानकरी कि अनुसार थाना रामपाली अंदरगर प्रार्थी तीस वर्षिय महिला ने थाने में रिपोर्ट दर्ज करवाई थी कि वह प्रती दिन की तरह अपने खेत में कृशी कारे करने के लिए गई हुई थी जहां पर महिला को अकिला देख रास्ते में जा रहे मुर्माडी निवासी 40 वर्षिय में घराज सहारे आ गया और उसका हाथ पकड़कर छिड़ चाड़ करने लगा जिस पर महिला के द्वारा चिलाने पर वहां से भाग गया अपने पदिय कर्तव्यों के प्रती लापर वाही और उदान सीनता बरतने के कारण जिला पंचायत सीओ ओमा महिश्वरी ने ग्राम पंचायत खुरसोडी के सचेव कृष्ण कुमार रंगरी को ततकाल प्रभाव से निलंबित कर दिया है ग्राम पंचायत खुरसोडी के अंतरगत कैप का निर्मान कार्य को लेकर कलेक्टर महुदय द्वारा 5 दिसंबर 2020 तक पूर्ण करने के निर्देश दिये गए थे और कारे में कोई प्रगती नहीं आ रही थी उच्च अधिकारियों के निर्देशों की आवहेलना और सचेविय दायत्वों के निर्वाहन में घोर लापर वाही बरतने के कारण जिला पंचायत CEO ओमा महेश्वरी ने मोख्य कारे पालन अधिकारी जनपत पंचायत बालाघाट के अनुशंसा पर मधप्रदेश पंचायत राज एवं ग्राम स्वराज अधिनियम की तहत कारवाही करते हुए ग्राम पंचायत खुरसोरी के सचेव कृष्ण कुमार रंगि जिस्तर की धान कराय करने के कारण नोटिस जारी किया है और तीन दिनों के भीतर अपना इस पस्ट्वी करन प्रस्तोत करने कहा गया है आरंभा समिती द्वारा 2 दिसंबर 2020 को क्राय की गई धान परिवहन के पश्चात जब गोदाम पर गई तो इस धान को FQ मापदंड की नहीं होने के कारण रिजेक्ट कर दिया गया जिस पर जिला विप्रन अधिकारी द्वारा 3 दिसंबर को और जिला सहकारी केंद्रे बैंक बाला घाट के मुखे कारे पलन अधिकारी द्वारा 4 दिसंबर को रिजेक्ट की गई धान का निरिक्षन किया गया और पाया गया कि आरंभा समिती के प्रबंधक द्वारा शासन के मापदंड के अनुसार FQ मापदंड का धान नहीं खरीदा जा रहा है इस पर समिती प्रबंधक SD अंकर को कारण बताव नोटे से जारी कर इस पस्टिकरन प्रस्तुत करने कहा गया है सहकारी समितियों में अन्य राज्यों की धान समर्थन मूल्य पर बिक्री के लिए ना आपाई इसके लिए जिला प्रशासन द्वारा सतत जाच कारवाही की जा रही है इस सहकारवाही की दौरान कटंगी तहसीलदार श्री रायद्वारा ग्राम उम्री में 40 बोरी गेहूं और 21 बोरी चना जब्त किया है गेहू और चना की बोरी पर रायसेन एवं सागर जिले की सहकारी समितियों की सील लगी पाई गई और उन पर प्रधान मंत्री गरीब किसान कल्यान योचना लिखा पाया गया इसी तरह लांजी S.D.M. रविंद्र परमार द्वारा ग्राम सिंगोला की तेन व्यक्तियों के पास से जब्त 499 कुइंट अलधान का कोई रिकॉर्ड नहीं पाये जाने पर उसे राजसात करने के आदेश दिये गए प्राप्त सूचना पर कटंगी नायाप तहसिलदार एवं खाद्य निरिक्षक द्वारा ग्राम उम्री के धरम चंद पिता बाबुजी पशुशेंड का निरिक्षन किया गया तो वहाँ पर 40 बोरी गेहुं की और 21 बोरी चना की पाई गई गेहुं की बोरी पर सेवा सहकारी समिती मर्यादित बस पे परिया जिला रायसेंड समर्थन मुल्य पर गेहुं खरीदी केंदर समनापूर वर्ष दो हजार अटरा उन्निस वजन 50 किलोग्राम समिती कोड 233 0037 पाया गया जलकर ग्रहकर सहित अन्या बकाय टेक्स पर आम लोगों को बाद बाद पर नोटिस थमाने वाली नगरपाली का सरकारी विभागों की आगे खुटने टेक रही है बात अगर बारा खाट नगर की करें तो नगर में कलेक्टर, कारेला, जेल, जिला पंचायत, जनपत पंचायत, थाना सहकारी, बैंक, सहित, केंदर में राज्य सरकार के अधिनस्त आने वाले किसी भी सरकारी भवन में आज तक नगरपाली का एक रोपे तक का टेक्स नहीं रोते हुए विकासकारियों की तरफ ध्यान नहीं दे रहे हैं। तो नगरपाली का की वित्य इस्थिती में सुधार आ सकता है। जा रहा है, हम इस बात का पता लगाने में जुटे हैं कि किस विभाग पर कितना कर बकाया है। तभी विभागों को नोटिस दिया जाएगा और उनसे सेवा कर वसूला जाएगा। उन्हें बताया कि 10 से 15 करोड रुपे और उससे भी अधिक का सेवा कर वसूला जाना है। थी कि समपत्थिक उन्हें के उसका नाम समपत्थिक उतरम प्रवार सेवटला जाता है। परवार जो की 75% लिया जाता है किसी ने आई दनाक तक नहीं दिया है तो मैंने इसकी स्टेडी किया है डारेक्टिट में भी इसके पुरा पत्रचार को मैंने खट्टा किया है तो हम सभी डपार्टमेंट्स को अब नोटिस दे रहे हैं कि आपका जब से बिल्डिंग आपका कितनी लेंड में बनाया है और कितनी लेंड पर है तो इस पर हम संपत्ति करका 75% से सेवा परवार की रूप में वह सुलने की कारवाई कर रहे हैं तो इससे भी एना नगरपालका को काफी रिवन्य होगा हो सकता है उसकी वतलब मात्रा क्रूडों में हो दो चार क्रोड पां जिले में समर्थन मुल्य पर धान खरीदी कार्य प्रारंभ होने के बाद उत्तर प्रदेश सहित अन्या प्रदेशों से भारी मात्रा में परिवहन किये जा रहे धान को समर्थन मुल्य पर खापाने की संभावनाओं को देखते हुए जिला प्रशासन द्वारा जिले की प् प्रशास्वन द्वारा की जारही कारवाही में मिल मालिकों वा व्यापारियों को परिवहन संबंधी आविशक दस्तावेज प्रस्तुत करने के लिए वा नोटिस तामिल किये जाने के बाद चार दिसंबर को तहसील कारिया लालबर्रा में गोंधिया वा बालगहाट जिले के मिल मालिकों ने उपस्तित होकर SDM संदीब सें के समक्ष परिवहन वा मिल के GST नंबर सहित अन्य पहचान संबंधी आविशक दस्तावेजों की ओरिजिनल कॉपी प्रस्तुत करने कहा है जिसकी जाँच प्रक्रिया जारी है बता दे कि प्रशासन के निर्देश के बाद 3 दिसंबर को मिल मालिकों वा व्यापारियों SDM संदीब सें से मुलाकात कर ट्रकों के खड़े रहने के कारण हो रही परिशानियों से अफगत करवाते हुए परिवहन संबंधी दस्तावेजों की फोटो कॉपी प्रस्तुत की गई थी जिसका निरिक्षन करने के बाद SDM शुरी सेहने से मालिकों को ओरिजनल दस्तावेज प्रस्तुत करने के निर्देश दिये थे जिसके बाद 4 दिसंबर को तहसीर कारियाले में काफी संख्या में गोंधिया वा बालाखाट जिले के मिल मालिकों वा व्यापारियों के द्वारा उपस्तित होकर दस्तावेज प्रस्तुत किये गए हैं जिसकी जाच प्रक्रिया जारी है और जाच प्रक्रिया के दौरान जिन मेन मालकों वाव्यापारियों के दस्तावेजस सही पाए जाएंगे उन ट्रकों को परिवहन की अनुमती प्रदान की जाएगी आपको बता दें कि पांच दिनों की कारवाही के दोरान चार दिनों में बॉर्डर पर धार से बने 86 ट्रक रुकवाए गए थे जिसके पश्यात पांच वे दिन 4 दिसंबर को 149 ट्रकों के पहुँचने से कुल आकड़ा 225 पहुच गया है जिससे राजमार करवांक 72 में ट्रक अन जगहों पर खड़ा कर दिया गया था जिससे प्रशासन द्वारा दिये गए निर्देशों के बाद सभी ट्रक चालकों ने ट्रक को बॉर्डर पर लाकर खड़ा किया है जूटी पर तैनात कर्मचारियों ने बताया कि 225 ट्रकों में 135 ट्रक गोंदिया महरास्ट्र एव अब 90 ट्रक बाला घाट में धान लेकर आ रहे थे तो ये थी अब दकी खास खबरें अगरे नियूस बुलिटन के साथ फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए नमस्कार